जैसे कि आपने देखा है, हमने ल cassette class में एक नए अध्याई के साथ में आपके साथ था जिसमें हमने तक्त्वों के आवर्ति अगोड के बारे में मैंने आपको आईने नूर जा पढ़ाया था बच्चों आइनल उर्जा को आगे लेते हुए, मैं आज आपको आइनल उर्जा की आवर्तिता के संदर्व में जानकारी दोँगा बच्चों हम आइनल उर्जा का एक बार में संचित में definition आपके सामने recall कर देता हूँ याद करिए मैंने आपको बताया था कि किसी वी तत्व के परमाडू की गैसी विल्गेत अवस्था से एक या एक से अधिक एलेक्ट्रोनों को पूर्ण रूपेंड उस तत्व के परमाडू से बाहर निकालने के लिए हमको जितनी उर्जा की आउशक्ता होती है उस उर्जा की मातरा को हम क्या कहते हैं बच्चो आइनन उर्जा कहते हैं आइनन उर्जा का ही एक दूसरा नाम क्या भी है हम इसको आइनन बिभाव भी कहते हैं हम तत्तव के परमाड़ू से ऐलैक्टॉन को निकालने के लिए जो उरिजा इस्तमाल करते हैं वो उरिजा और इसकी एकाई ऐलैक्टॉन वोल्ट है बच्चो ओल्ट है जो जो उरिजा हम उससे पर घर्च करेंगे जाने के लिए आपको periodic table में दो स्थितियां चुननी होंगी जिसमें पहली स्थिति जब आप चुनेंगे तो वो स्थिति होगी वर्ग में ठीके इसको हम बोलेंगे वर्गा नुसार याने वर्गा की अनुसार और बच्चों दूसरी स्थिति जो हम चुनते हैं वो होती है आवर्थ में ठीके आवर्थ में और इसके लिए हम कहते हैं आवर्था नुसार मतलब आवर्थ क्या नुसार है ना अब आप लोग ये भली बात ही आप जानते होंगे कि वर्ग क्या होता और आवर्थ क्या होता है ठीके तो जब हम आईने नूर्जा की बात कर रहे हैं कि आईने नूर्जा की आवर्तिता की हमको व्याख्या करनी है मतलब बच्चों हमको आईने नूर्जा को वर्ग और आवर्त में समझाना है और इसको explain करना है कि वर्ग में क्या प्रभाव परता है आइनन उर्जा पर और आवर्थ में क्या प्रभाव परता है आइनन उर्जा पर तो बच्चों मैं जल्दी से आपको वर्ग के लिए explain करता हूँ ठीक है तो ध्यान दीजे वरगा नुसार आयनन उर्जा ठीक है ठीक है ध्यान से सुनिएगा और बहुत अच्छे सी मैं सबसे पहले जो मूल डेफिनेशन है वो आपके सामने रख दूँगा और मूल डेफिनेशन जो है बच्छो वो यह कहती है किसी भी वरग में ठीक है किसी भी वरग में वरगा नुसार उपर से नीचे ठीक है बच्छो आप हमेसा अल रखेंगे जब हम किसी वरग में होते हैं तो हमेसा उपर से नीचे ही वाप करते हैं आपन उपर से नीचे आते हैं तो किसी भी वरग में वरगा नुसार उपर से नीचे चलने पर चलने पर आइनन उर्जा का जो मान है ठीक है बच्छो तो आइनन उर्जा का मान क्या होता है बहुत अच्छे से याद रखेंगे घटता जाता है कि आपको याद रखने है बच्चों कि जब आप किसी वर्ग में उपर से नीचे मूफ करोगे न तो आईने मूफ जाका मन क्या हो जाएगा घट जाएगा कम हो जाएगा या कम होता जाता है इसको समझने के लिए मैं एक्जांपल लेता हूँ उधारण देखे बच्चों ध्यान दीजिएगा और अच्छे से समझने का प्रयास कीजिए जो उधारण में आपके सामने लेने जा रहा हूँ उधारण के तौर पर मैं आपके सामने फर्स्ट वर्ग के ना प्रथम वर्ग के या आप इसको समझना के चनä तो मैं प्रथम वर्ग या प्रथम सम्झना की टत्व ले रहा हूँ तो प्रथम समझना में जो टत्वें बच्चों सबसे पहला हाइडरोजन, ठीक है लीथियम, सोडियम पुटेशियम रुबीडियम सीजियम और इसके अलावा कौन है बच्चो फ्रांसियम ठीक है ये जितने भी तत्व मैंने लिखे हैं साथ एलिमेंट हैं और ये सबी आपके प्रधम वर्ग के तत्व हैं बच्चो हाइड्रोजन का परमाडू क्रमा एक है लिखियम का तीन है सोडियम का ग्यारा है पोटेशियम का उन्य बच्चो बहुत अच्चे से ध्यान दीजे और समझेए जब मैं इन तत्वो के संदर्व में आपको बताने जा रहा हूँ और मैंने आपको बताया कि किसी भी वर्ग में जब आप उपर से नीचे वॉक करते हो जब आप उपर से नीचे की तरफ चलते हो तो आइनन उर्जा का मान बढ़ता है उसके बढ़ने का जो सही कारण है न वो मैं आपको इस उधारण के द्वारा समझाने जाता हूँ कि आखिर वो क्यों बढ़ता है तो रिजन देखिएगा हाइडरोजन का एलेक्ट्रोनिक विन्यास एक होगा लिथियम का दो और एक होगा इस तरह से सोडियम का दो आठ और एक होगा पोटेशियम का बच्चे दो आठ आठ और एक होगा इसी तरह से रुबीडियम का दो आठ अठारा आठ और एक होगा जबकि सीजियम का दो आठ अठारा आठारा आठ और एक होगा फ्रान्सियम का दो आठ अठारा 32 अठारा और आठ और एक होगा finally बच्चों आप देख सकते हैं कि ये सभी प्रठम बरगर के तत्व हैं और इसी दिनके अंतिम कोश में केवल एक सहयोजी एलेक्ट्रोन है, केवल एक वैलेंस एलेक्ट्रोन है, ठीक है, तो ये इनकी पहचान है कि एलेक्ट्रोनिक विन्यास बिलकुल इनका सही किया गया है, बच्चों एक चीज और ध्यान दीजिए और समझने का प्रियास हाइड्रोजन के पास एक सहल है, है न क्योंकि एक एलेक्ट्रोन जिस सहल में होगा वो पहला सहल होगा, लीटियम के पास दो सहल है, सोडियम के पास तीन सहल है, पोटेशियम के पास चार सहल है, ग्रूबिडियम के पास पांच सहल है, इसी तरह से सीजियम के पास शे सहल है कि जब कि इसके पास साथ सेल है तो बच्चों हम कुछ चीजह यहाँ पर मेंशन करेंगे और वो देखिये कि जब वरुरॉगा उसे उपर से नीचे आते हैं तो हम देखते हैं कि तत्वों कर जो परमारोगर्वांग । मिलता है पहला रीजन दूसरा जाएगा विल्कुल सही बढ़ता जाएगा पर्मारु के भी ट्रजय भी बलती जाएगी याने पर्मारु द्रिजय भढ़ेगी फ़ाइनली क्या होगmış वह देड़िक धस्ते कहले की संख्या भढ़ेगी कंदद凭 किसान दा ऐसे अब कोशों की संख्या बढ़ती है, सबसे महात्पूर चीज की नाभिक और अंतिम कोश, अंतिम कोश के बीच, एलेक्ट्रॉन की जो दूरी है, तो दूरी भी क्या होती है बच्चों, बढ़ती है, बहुत अच्चे से समझनी वाली बात ये है, कि जब आप किसी भी वर्ग में उपर सी नीचे की तरफ चल रहे हो, ठीके, तो क्या हो रहा बच्चों, तक्त्व का परमाडु क्रमान बढ़ रहा है, परमाडु आकार बढ़ रहा है, परमाडु तिर्जय बढ़ रही है, कोशों कि एलेक्ट्रोनों पर जो आकर्षन बल है न बच्चों, तो वो आकर्षन बल क्या हो जाएगा, वो कम होता है, और कम आकर्षन बल के एलेक्ट्रोनों को निकालना, अब एक चक्रत सरल होगा, ठीक है, तो यही वज़ा है बच्चों, कि वर्गार उपर से नीचे चलने पर डञज कि रहालनों को अन्तिं कोशकान को निकालबनां पिक चक्रत शर्ल हो जायेगा और हम वहाइटी सहर्जीता से सर्लता से अन्तिं कोशकान को क्या कर सकेंगे निकाल सकेंगे और यही बज़े कि वर्ग में अईनरुज高मान घठेगा बचो जल्दी आवर्तिता को कंप्लीट करेंगे और आवर्त के गुण को भी देखेंगे तो आवर्त में क्या होगा इस चीज को भी समझे बचो ध्यान दीजिएगा आवर्ता रुसार बचो आंसर आपके सामने पहले ले ले रहा हूँ आवर्ता रुसार किसी भी आवर्त में बाएं से दाएं चल्ले पर हम इसा बाएं से दाएं चला जाएगा किसी भी आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर आईनरुजा बढ़ता है अब इसके बहली का जो कारण होगा वह कारण में आपको एक उधारन के द्वारा इस्पस्ट करूंगा तो देखिए मैं आपके सामने दुती आवर्त ले लेता हूँ, ठीक, दुती आवर्त, तो बच्चों, दुती आवर्त के तत्व मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, और वो कुछ इस तरह से होंगे, दुती आवर्त में सबसे पहले लीथियम, ठीक है, बेरीलियम, बोरोन, कार्बन, न इसका बस ठीक है एलेक्ट्रोनिक विन्यास अब बनाता हूं तो बच्चों ध्यान दीजे इसका एलेक्ट्रोनिक विन्यास होगा दो और एक इसका होगा दो और दो ठीक है इसका होगा दो और तीन दो और चार दो और पांच दो और छे दो और साथ और इसका होगा दो और ही चल रहे हो तो क्या होता है तो बच्चों तत्व का जो परमाडु क्रमांग है ठीक है वो बढ़ता है तो हमें एक बार देख लेते हैं कि क्या वास्तों में तत्व का परमाडु क्रमांग बढ़ता है देखें यहां परमाडु क्रमांग तीन है यहां चार है यहां पांच है यहां 6 है यहां 7 है यहां 8 है यहां 9 है और यहां पर 10 है यहने तत्व का परमारु क्रमांग क्या हो रहा है बढ़ रहा है परमारु अगर बच्छों तत्व का परमारु क्रमांग बढ़ेगा तो क्या होना चाहिए था होना चाहिए था कि उसका आकार भी बढ़ना चाहिए था आकार बढ़ना चाहिए मैं बोल रहा हूँ चाहिए यहाँ पर मैं इस पर जोर दे रहा हूँ पर आकार बढ़ेगा ठीक है तो परवादु कुर्मान बढ़ेगा तो आकार बढ़ना चाहिए पर क्या आकार वास्तों मैं बढ़ेगा तो मैं बोल रहा हूँ आकार नहीं बरहेगा अब आप बोलेंगे सर आकार क्यों नहीं बरहेगा तो उसके पीछे reason देखेंगे क्योंकि बच्चों हम यहाँ पर देखेंगे कोशों की संख्या तो जैसे हम कोशों की संख्या पर बात करेंगे अब आप देखें यहाँ पर एक और एक दो कोश, यहाँ पर भी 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 एक और एक दो कोश, इसका मतल यहाँ पर जो कोसो की संक्यार केसी बनी हुई है इस्थर बनी हुई है और यही एक बजाई है कि जो तत्व है उसका आकार बढ़ता नहीं है जबकि उसको बढ़ android चाहिए था, अब बच्चों उसको बढ़ेस हो तो सीधी जिवात है कि उसकी त्रिज़ा भी नहीं बढ़ेगी, उसकी त्रिज़ा में भी ब्रद्धी नहीं होगी. लेकिन, लेकिन बच्चों, आप बहुत अच्छे से समझेए, लेकिन आप देखिए कि उसके अंतिम कोस में एक एलेक्ट्रोन, इसके पाद 2 एलेक्ट्रोन इसके पाद 3 एलेक्ट्रोन इसके पाद 5 एलेक्ट्रोन इसके पाद 6 एलेक्ट्रोन इसके पाद 7 एलेक्ट्रोन इसके पाद 8 एलेक्ट्रोन तो बच्चो अंतिम कोस में एलेक्ट्रोन की संख्या क्या हो जाती है बलती है ठीक है और जो नाविक है नाविक में क्या बढ़ते हैं नाविक में बढ़ते हैं धनात्मक आवेश मतब प्रोटॉन की संग्या बढ़ती है तो बच्चो जब अंतिम सैयोजी कोस में एलेक्ट्रोन बढ़ेंगे और नाविक में धनात्मक आवेश बढ़ेंगे तो बच्चो ऐसी situation में उनके पास जो अन्तिम संजों जी ये जो अन्तिम संजों जी एलेक्ट्रोन हैं इनपर नाभिकी है इन पर नाविकी आकर्षन क्या हो जाएगा बच्चों? इन पर नाविकी आकर्षन बढ़ जाता है अब अगर इन पर नाविकी आकर्षन बढ़ जाएगा तो इसका परिणाम क्या होगा? सिंपल सी बात है इसका परिणाम क्या होगा? इसका परिणाम यह होगा मतलब सिंपल सा है कि वो कैसे होने लगेंगे वो छोटे होने लगेंगे कहले का मतलब यह था लीथियम, बेरीलियम, वोरोन, कारवन, नाइट्रोजन, ओक्सीजन, फ्लोरीन और नियोन है तो अगर यह सबसे बड़ा है तो यह वाला उससे थोड़ा चोटा हो जाएगा यह उससे चोटा हो जाएगा यह उससे चोटा हो जाएगा यह उससे चोटा, यह उससे चोटा और यह सबसे चोटा हो जाएगा तो देरे देरे परमाडू का आकार चोटा होता जाएगा और छोते आकार के परमाड़ों से वज़े हैं कि हमको उर्जा अधिक खर्च करनी पड़ेगी अधिक देनी पड़ेगी और जब उर्जा अधिक खर्च करनी पड़ेगी अधिक देनी पड़ेगी तो सवभाविक सी बात है जब आप किसी आगर तुम्हें बाइसे दाई की तर एलेक्ट्रोन बंदोता बच्चों समझने का प्रियास करेंगे एलेक्ट्रोन बंदोता क्या है बहुत अच्छे से समझे किसी तत्व के परमाडू की गैसी विल्गित अवस्था में उसके उसके अंतिम सेयोजी कोश में एक या अधिक एलेक्ट्रोनों को प्रवेश कराने है तुँ तत्व के परमाडू से निकाली गई या उसे दी जाने वाली निकाली के यगी जाने वाली उर्जा को एलेक्ट्रोन बंदोता कहते हैं बच्चों बहुत अच्छे से समझ के रखिए एलेक्ट्रोन बंदोता नाम से ही समझ में आ रहा है जो किसी तत्व के परमाडू में उसकी गैसी बिलगे तवस्था में एक ये एक सथिक इलेक्ट्रोनों को उसके अंदर प्रवेश कराने के लिए हम उसको जितनी उर्जा देंगे या उससे जितनी क्लोरी सेविंटिANG के एक सामपल लो तो यह जाएगा दो आठ और साथ होगे ऐसमें इसमें हैं इसमें एक इलेक्ट्रोन को घिलान करने की प्रवल प्रवत्ति होगी तो ये क्लोरीन का नाविद है ये पहला कोश यह दूसरा कोश और बच्चो यह है तीसरा कोश बच्चो पहले कोश में उसके पार दो एलेक्ट्रोन हैं यह मैंने आपके सामने रखना स्टाट किये इस तर nonprofit से दूसरे वाले में आठ एलेक्ट्रोन है जो मैं आपके सामने रख रहा हूं इस तरह से बच्छो अंतिम कोश्नों, उसके पास 7 एलेक्टरॉन है, अब देख सकते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और ये के 7, अब हमको एक अत्रिक्ट एलेक्टरॉन को प्रिवेश कराना है, मालने वाले बच्चों मारे पास यह अक् chicos अलेट अलेक्ट्रोंग है और हम इसके अंदर इंसाइट कराना चाहें तो हमको क्या करना पड़े गा हमको मारे में यह इम हुब यह लेक्ट्रोंग तो सजाथी आवेशों में स्धक क्या होता बच्चों बिल्कुल सही सजाती आवे से थोड़ी थोड़ी सी उर्जा क्या कर देंगे बाहर निकाल देंगे इनसे उर्जा को निकाल देंगे ताकि यह सुस्थ हो जाएं लेजी हो जाएं ठीक है मेरी बात समझ में आई आपको जैसे ही एलेक्ट्रोन सुस्थ होंगे हम इस अत्रिक्ट एलेक्ट्रोन को अब इतनी पर्याप्त उर्जा देंगे कि ये उनका विरोध करके आप आसानी से उसके अंदर चला जाए और ये जितनी उर्जा अपने साथ लेकर जाएगा ये उन एलेक्ट्रोनों के द्वारा जो इस उर्जा को हमने निकाला था उनकी भरबाई कर देगा और उनके साथ समंझेज बिठा कर क्या हो जाएगा अंदर इस्थाई तोर पर रहने लगेगा तब सिंपल सी बात है इस एक अत्रिक्ट्रोन को प्रिवेश करानी के लिए हमने तत्व के परमाड़ू से जो उर्जा निकाली थी वो उर्जा ये जो उर्जा बच्चों हमारी इसी उर्जा को हमके इस नाम से जान रहे हैं इस कौन कहा रहे हैं, इलेक्ट्रोन बंदुता, यह एलेक्ट्रोन तीन प्रकार की होती हैं, ठीक है बेसिकली पहले यह धनात्मक और धनात्मक होगी, लेकिन इसके भी हमको तीन अलग-अलग ताहित मिलेंगे तो आज की क्लास में बच्चों इतना ही बहुत जल्दी आपसे अगले वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए अपना भैल रखिए थेंक्यू